How to fix no internet connection in Play Store app. दोस्तों यदि आपको ये एरर शो हो रहा है अपने प्ले स्टोर खोलते वक्त, तो कैसे आप इसे फिक्स कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। 100% गारंटी देता हूं वीडियो के अंत तक आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon भी दबा दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले तो हम बेसिक सेटिंग कर लेते हैं जिसके मदद से आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यदि बेसिक सेटिंग से नहीं होता है तो एडवांस सेटिंग्स आपको क्या करना है वो भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले तो तीन सेटिंग्स आपको करना है जो कि बेसिक है। दोस्तों कभी-कभी हमारा इंटरनेट कनेक्शन ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है, तो उसी वजह से भी ये प्रॉब्लम हमें आ सकता है। एक बार अपना इंटरनेट कनेक्शन को ज़रूर चेक कर लीजिएगा, ठीक है। इंटरनेट कनेक्शन आपका ऑन है, ऑन होने के बावजूद भी आपको ये प्रॉब्लम आ रहा है, तब आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे आपको जाना है। अभी सेटिंग्स पे जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको simply dual SIM and cellular network या फिर आपके मोबाइल में सिम मैनेजमेंट या फिर नेटवर्क के नाम से शो करेगा, वहाँ पे सिंपली क्लिक कर लीजिए। और यदि आपका यहाँ पे दो सिम कार्ड है तो आप जो है अपना मोबाइल डाटा एक सिम कार्ड का ऑफ करके दूसरा सिम कार्ड का ऑन करके भी एक बार चेक कर लीजिए। कभी-कभी इंटरनेट कनेक्शन पोर होने की वजह से भी आपको वहाँ पे वो शो करेगा, ठीक है। ये करने के बाद में भी नहीं होता है, कोई दिक्कत नहीं है, आगे आपको मैं बताऊँगा। एक बार अपना मोबाइल को जो है एयरप्लेन मोड को ऑन करके ऑफ करके मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करके भी चेक कर लीजिएगा, ठीक है। कभी-कभी मोबाइल रिस्टार्ट करने पर बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। यदि नहीं होता है तो लास्ट आपको सॉल्यूशन जो है उससे फाइनल ये एडवांस सॉल्यूशन है जिसके मदद से आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा ही होगा। आपको जाना है ऐप मैनेजमेंट में, या फिर आपको कह लो आपके मोबाइल में एप्लीकेशन मैनेजर या फिर इंस्टॉल्ड ऐप्स के नाम से आपको शो करेगा। बेसिकली आपको एप्लीकेशंस पे आना होता है और यहाँ पे दोस्तों आपको ढूंढना है, यहाँ पे आप ऑल एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर ढूंढ लेना है। चलिए हम अपना गूगल प्ले स्टोर ढूंढ लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर आ चुका है, गूगल प्ले स्टोर, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले तो फोर्स स्टॉप कर देना है इसे, और यहाँ पे फोर्स स्टॉप कर दीजिएगा। उसके बाद में बैक आने के बाद में स्टोरेज यूसेज पे चले जाइए और यहाँ पे आपको क्लियर डाटा कर देना है, इसको क्लियर डाटा कर दीजिएगा। उसके बाद में बैक चले आइए और यहाँ पे डाटा यूसेज स्टेटस पे जाके आपको यहाँ पे नेटवर्क परमिशन पे जाना है और यहाँ पे वाईफाई एंड मोबाइल डाटा आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद में आपको बैक आना है, परमिशन पे जाना है और ये सारा परमिशन आपको अलाउ करना है। उसके बाद में दोस्तों आप अपना मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कीजिएगा, आपका प्रॉब्लम जो है वो कम्प्लीटली सॉल्व हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.